राइसेन जिले के उदरपुरा में चना उपारजन केंदर प्रवंदक की लापरवाई के चलते केंदर पर न तो सोसल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है और नहीं किसानों के लिए कोई विवस्ता है किसान तपती धूप में चार दिन से उपच दिलवाने का इंतिजार कर रहे है राइसेन जिले के उदरपुरा के पास इस्थित वेयर हाउस चना उपारजन केंदर पर किसानों की तुलाई और टोकन नम मिलने से नाराज किसानों ने नेशनल हाईवे 12 पर जाम लगा दिया वहीं इस वेयर हाउस उपारजन केंदर पर किसानों के लिए बिजली पानी और खाने की कोई विवस्ता नहीं है इसके बावजूद यहाँ पर केंदर बनाया गया जिसका खामिया जाना किसानों को भुगतना पड़ रहा है वहीं किसान लगबग 3-4 दिन से अपनी उपच को तुलवाने के लिए कड़कड़ाती धूप में इंतजार कर रहे है पर सर्वेयर की मन मानी के चलते पहले से आये हुए किसानों की उपच को न तोल कर पक्षपात करते हुए बाद में आये किसानों की उपच को तोला जा रहा है जिससे नाराज किसानों ने नेशनल हाइवे पर चक्का जाम किया एवं केंदर प्रबंदन पर कारवाई की मांग की वहीं उपारजन केंदर पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं किया जा रहा है वहीं मोके पर पहुझे तहसिलदार ओ ट्याई के आश्वशन के बाद किसान माने और जखका जाम को खत्म किया कि निया मानुसार काम नहीं हो रहा है जिसके बीरोध में अनने किया था यह जानकर होते ही और यह आपके व्यवस्ता कर दी गई है और लेवर की समस्या थे तो लेवर की विवस्ता करती गई है जिसका प्यमेंट अपना डियार से हो जाएगा जिले से उनसे भी चर्चा लेकिन सर्वें यहां पर कोई विवस्ताइं भी नहीं है और वहीं देखा जा रहा है किसानों द्वारा ही लोग सोशल डिस्टेंस का इस डि करने के लिए बार बार इनको समझाई दी जा रही है और पालन कराया देजा रहा है जाने इन